चलिए जी, so yes, Indian Partnership Act 1932 में आज की सेशन में हम बात करेंगे section number 30 Indian Partnership Act 1932 का one of the most important section है। अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर पेपर की तो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम इस सेक्शन से क्वेश्चन बने हैं। तो सेक्शन किस बारे में है, पोजीशन क्या है माइनर की इन पार्टनरशिप। एक बहुत प्यारे सवाल से शुरुआत करूंगा। जब बच्चा कॉमर्स बैकग्राउंड से होता है, क्लास में पहली पहली बार पढ़ता है, तो हमेशा पढ़ता है कि माइनर पार्टनर बन सकता है, वहां पे बात होती है ना, minor admitted as a partner. But ये पूरी तरह से गलत है, minor can not admitted as a partner. बहुत ध्यान समझिएगा, माइनर एडमिट नहीं करा सकता as a partner. Yes, minor को पार्टनरशिप के बेनिफिट के लिए बनाया जा सकता है, बट वो पार्टनर नहीं बन सकता। बहुत ध्यान समझेंगे, बिकॉज माइनर माइनर ही है और पार्टनरशिप के लिए एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नेसेसरी है। तो वो क्या सिचुएशंस होती हैं, माइनर के राइट्स क्या होते हैं, लाइबिलिटीज क्या होती हैं, किस एक्सटेंट तक होती हैं, यहां तक सीखना पड़ेगा। और इसी को शुरुआत करी जाएगी और आप हमारे साथ लिख रहे होंगे जरा, ठीक है, माहौल बनाया जाए और ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ा। चलिए हेडिंग बनाइएगा, हम्म, हम्म, Minor Position क्या है, माइनर की पोजीशन है ना, लिखो जी Minor Position. अब जब माइनर की पोजीशन की बात करते हैं, मतलब बहुत क्लियर होना चाहिए कि यहां पर हम बात कर रहे हैं उसके राइट्स, उसकी लाइबिलिटीज के बारे में, कि माइनर क्या कुछ राइट्स लेगा, क्या कुछ उसकी लाइबिलिटीज होंगी, ये सारे पॉइंट्स पर। तो सबसे पहली लाइन इंपॉर्टेंट लाइन है, a minor can not become a partner. सबसे पहले यही शुरू करेंगे, लिखो जी, a minor can not become a partner. सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि माइनर पार्टनर बन ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता पार्टनर इन अ फर्म। तो आपके मन में दूसरा क्वेश्चन आएगा कि सर क्यों, भाई वैलिड है ना पॉइंट, हमने बोला माइनर कैन नॉट बिकम, तो सवाल आया क्यों, because partnership is founded by a contract. लिखो जी, रीजन के साथ चलेंगे, रटना कुछ नहीं है, तोता थोड़ी हो तुम। Because partnership is founded by founded by the contract. Partnership किससे बनती है बच्चे, कॉन्ट्रैक्ट से बनती है। और यहीं पे तीसरी लाइन निकल के आती है, a contract, a contract with, a contract with minor is void ab initio. Minor से किया गया कॉन्ट्रैक्ट शुरू से ही वॉइड होता है। समझ पा रहे क्या? तो ये जो सवाल आता है ना कि क्या माइनर बन सकता, आंसर कंप्लीटली ना है। हाँ, यहां पर क्या एक लाइन हो सकती है वो बता देते हैं आपको।
ये लिखिएगा, ये है खूबसूरत सी लाइन। आप एग्जामिनेशन हॉल में भी ना जब पेपर आप लिखोगे, समझ रहे हो, तो पेंसिल अलाउड है, ब्लैक पेन से पेपर लिखना होगा। पेंसिल से जो कीवर्ड है, जो बहुत इंपॉर्टेंट हाईलाइटर वर्ड है, उनको पेंसिल से अंडरलाइन कर देना है, सो that exam को इतना बड़ा पैरा ना पढ़ना पड़े। सीधे अरे भाई ये तो CTC वाला है, नंबर इसको दे दो, ऐसे चलेगा। लिखो जरा, minor can be admitted to the benefit of partnership. लिखेंगे जनाब, minor can be admitted to the benefit of partnership. लेकिन बात यहीं तक नहीं है, माइनर को partnership की बेनिफिट के लिए एडमिट करा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, with the consent of majority all the partner. लिखो जी, with the consent of all the partner. तो ये है वो एक ओवरव्यू जहां पर आपने सीखा कि एक्चुअल में माइनर की पोजीशनिंग क्या है। लाइव चैट ऑन करते हैं, जरा बता दें क्या सबके माइंड में एक इमेज क्लियर हो गई कि माइनर की सिचुएशन कैसी है। अभी ये राइट्स लाइबिलिटीज पर आऊंगा। सेक्शन नंबर 30, जैसा मैंने शुरुआत में आपसे कहा, लिख लीजिए यहां पर सेक्शन नंबर 30 में माइनर की पोजीशन के बारे में बात करी गई है। जल्दी बताएं क्या सबको क्लैरिटी। माइनर सबसे पहले can not become a partner, partner बन ही नहीं सकता। मतलब क्वेश्चन में कई बार ऐसा कंफ्यूज कर या लाइक ये आता है हमको, पार्टनर नहीं बन सकता, पहले लाइन ये बोलती। दूसरा, because partnership contract से बनती है। तीसरी लाइन में कॉन्ट्रैक्ट माइनर से अगर किया गया तो वॉइड अब इनिशियो। चौथी लाइन में अगर ऐसा है तो माइनर की पोजीशन की बात क्यों कर रहे हैं सर? Because minor को partnership के बेनिफिट के लिए एडमिट करा जा सकता है कि आजा भाई आजा, है ना, आजा तो खुश रहे भाई। और लेकिन इसमें भी कंडीशन है कि अगर आप partnership के बेनिफिट के लिए एडमिट कर रहे हैं तो हमें जो कंसेंट चाहिए वो किससे चाहिए? फ्रॉम ऑल दी पार्टनर, किसी एक से नहीं चलेगा, ऑल दी पार्टनर। ओके रिपोर्ट है, हाँ जी, यहां तक पक्का हो गया। और आगे बढ़ेंगे, ताबड़तोड़ करेंगे ना सर, तीन टाइम के एमटीपी करेंगे यार, कैसे टेंशन लेते हो आप, है ना। आ जाओ, लाइव चैट वापस से ऑफ करते हैं, पढ़ते चले बढ़ते चले, एक ही टॉपिक आ लिया, खूबसूरती से पढ़ेंगे, कोई लोड है नहीं, है ना। यहां तक बातें हो गई, नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करा जाए। माइनर हमने बोला, <clears throat> load नहीं लेना, समझ चलना, ठीक है। हमने लाइन बोली यहाँ पर कि भाई जो माइनर है उसके राइट्स होंगे, तो हेडिंग बनाइए राइट्स, जाने तो कि है क्या राइट्स ऑफ अ माइनर। भाई जो माइनर है वो क्या राइट्स लेके चल रहा है? तो देखो एक बात समझिए, माइनर को हर वो राइट्स अवेलेबल होगा जो एक नॉर्मल नेचुरल पर्सन को अवेलेबल होगा। इतनी बात दिमाग में सेट कर लो, मतलब राइट्स इसके इक्विवेलेंट है, लाइबिलिटीज निल। वापस से, वापस से राइट्स सारे, लाइबिलिटीज निल। क्यों? क्योंकि माइनर को किस लिए एडमिट करा गया था? Partnership के बेनिफिट के लिए। तो राइट्स तो सारे लेके जाएगा लेकिन लाइबिलिटी नहीं लेने वाला। एक ही करके ब्रेक डाउन करेंगे। सबसे पहले नोट करिए, और मैं जैसा लिख रहा हूँ आप भी प्लीज वैसे लिखिएगा सो that मैं आपको बता पाऊँ एग्जामिनेशन में कैसे करना है आप लोग, है ना। चलो, rights of a minor, point number one पे चलेंगे। Right to receive a good share of profit in the firm. लिखें जी, right to receive a good share of profit in a firm. तो सबसे पहली लाइन ही निकल के आती है जिसकी हम बात कर रहे हैं, है ना। अंडरलाइन करिए मेरे साथ में। हम लोग उस पर राइट्स हैं, बट किस बात के? शेयर ऑफ प्रॉफिट। वो फर्म के प्रॉफिट में हिस्सा लेगा। अब आपको ना इसको रिलेट कहाँ से करना है? इसको रिलेट करना है आपको नेचुरल पर्सन से। याद रखिएगा, नेचुरल पार्टनर नॉट पर्सन। जो एक नेचुरल पार्टनर है, मतलब मेजर जो अलग पार्टनर है उनको जो राइट्स मिल रहे हैं क्या वो इसको मिल रहे हैं? तो पहला पॉइंट क्या है कि वो प्रॉफिट में शेयर लेगा। दूसरे पे चलते हैं, right to access the books of accounts, the books of accounts. वो जो अकाउंट्स की बुक है, जो भी अकाउंटिंग कर रहे हैं आप, किसकी? ऑफ द फर्म. फर्म की जो भी अकाउंटिंग हो रही है वो उसको एक्सेस कर सकता है। अगेन एक्सेस कर सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट। क्या ये अदर पार्टनर के पास ऑप्शन होता है? हाँ। तो क्या ये माइनर के पास होगा? बिल्कुल। तीसरे पे चलते हैं। आप बस रिलेट करते रहो, जो पॉइंट मैं अंडरलाइन करो उसको अभी के लिए अंडरलाइन कर लीजिए, तो एग्जामिनेशन हॉल में जाए तो आपको पता हो कि पेंसिल कहाँ खींचनी है अपने को। तीसरा, can sue partner for accounts. अगला, right to sue other partner, other partner for accounts. अब ये क्या कर सकता है कि और पे केस भी कर सकता है, या फिर यूँ कहे और फॉर पेमेंट्स। अगर इसको पेमेंट वगैरह नहीं मिल रही ना, दबा के केस करेगा। Payment of his share, payment of his share. तो एक सवाल आता है, जो अदर पार्टनर है, जो मेजर पार्ट, जो माइनर नहीं, जो मेजर है, अगर उनको उनका शेयर नहीं मिलता है, उनको उनका प्रॉफिट नहीं मिलता है, तो क्या वो पार्टनर केस कर सकते हैं? तो जवाब आया हाँ, वो कर सकते हैं। तो अगर वो कर सकते हैं जनाब, तो ये भी कर सकता है। आपको बस ये रिलेट कर लेना है कि माइनर को हर वो राइट्स अवेलेबल हो रहा है जो बाकी अदर पार्टनर्स को है। अगले पॉइंट पर चलते हैं। On attaining majority, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, यहाँ लिखेंगे विद इन सिक्स मंथ, इसका बड़ा रोल है, है ना, बहुत रोल है। आगे लिखिए अब, ऑन अटेनिंग, अटेनिंग मेजॉरिटी, जब वो मेजर हो जाए तो कैसा सीन रहेगा, ही elect to become a partner और not. Majority minor elect to become a partner और नॉट, ये भी उसके राइट्स हैं, समझ रहे हो तुम। जब वो मेजर हो रहा है, छः महीने बीत रहे हैं, अगर छः महीने बीतने को हैं तो उसके पास एक मेजॉरिटी के टाइम पर उसके पास एक ऑप्शन है कि वो चूज कर सके टू बिकम और नॉट, कि उसे पार्टनर बनना है कि नहीं बनना है। लाइव चैट ऑन करा जा रहा है, जल्दी से मुझे बता दें क्या एक क्लैरिटी आ रही है। माइनर को हर वो राइट्स मिल रहा है, एक राइट्स एडिशनल है। यहां पर कुछ इस तरीके से कर लीजिए, आपको याद रहेगा कि भाई साहब चार राइट्स हैं। पहले राइट्स क्या है कि यस, पहले राइट में एक लाइन बोली गई कि वो अपना प्रॉफिट का हिस्सा शेयर रिसीव करेगा। दूसरे बोला गया अगर बाकी पार्टनर बुक इंस्पेक्ट कर सकते हैं वो भी कर सकता है। तीसरे पे बोला गया कि अगर बाकी पार्टनर अपने शेयर अपने पेमेंट के लिए अदर पार्टनर पे केस कर सकते हैं, स्यू कर सकते हैं, ये भी कर सकता है। चौथा सेपरेट है बिकॉज ये माइनर है, तो जब ये मेजॉरिटी ले रहा होगा तो जो सिक्स मंथ का टाइम पीरियड होगा, अब यहां पर ये इलेक्ट चूज कर सकता है इसे पार्टनर बनना है या नहीं बनना है। ओके, रिपोर्ट है क्या? हम्म, याद हो गया। अब वो सिक्स मंथ में लाइबिलिटीज कैसे है, वो राइट्स का पार्ट नहीं बच्चे, वो लाइबिलिटीज का पार्ट है। अभी बताऊंगा, टेंशन ना लें। एक टॉपिक लिया उड़ा देंगे यार, है ना। ओके, याद हो रहा है ना, बहुत बढ़िया, मकसद यही है। अब जो अभी इधर अपन चला रहे हैं, फिर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पे मूव कर जाएंगे, काम हो जाएगा। हम्म, ओके अमन, <laughs> जो देखो जब भी डोनेशन की बात आएगी तो जो प्रीवियस रहेगी उससे एक रुपये अपन फीस बढ़ा के लेंगे, क्योंकि बच्चा बोलता है फीस बढ़ गई सर, <laughs> एक रुपये, क्योंकि बच्चे को लगना चाहिए, है ना, ऐसा आगे बढ़ा जाए। ओके हाँ जी, तो अब बात आएगी कि उसे नोटिस की जो बात है वो कैसे और कब देना है। सबसे पहले शुरू करते हैं, मैं लिख रहा हूँ, कृपया आप उसे लिखें सो आप समझ पाए, है ना, क्योंकि इसमें बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है। ये जो सिक्स मंथ टाइम पीरियड की बात हो रही है, इसमें बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है। आइए इसे ब्रेक डाउन करते हैं।
हाँ जी, सिक्स मंथ टाइम पीरियड की जो हम बात कर रहे हैं, मौका है कि हम और आप मिलकर इसे ब्रेक डाउन कर सकें। कैसे समझेंगे? सिक्स मंथ टाइम पीरियड में एक लाइन लिखिए, विच एवर इज, या इसको एक मिनट ठहरो ठहरो ठहरो, पहले आपको कंडीशन दे दूं भाई। छह महीने में जब वो इलेक्ट करता है, जब वो इलेक्ट नहीं करता है, तो हमें बस इतना ध्यान देना है कि दोनों में से जो बाद में आए, विच एवर इज लेटर, ये दिमाग में रखिए। आओ पहले इसको कंप्लीट करते हैं बच्चे, है ना, अरे मजा आता जाएगा। हाँ जी, आइए हमारे साथ, पधारो CTC Classes में, पढ़ते जाओ दोस्त, क्योंकि ये अटेम्प्ट ना फ्यूचर से स्लॉट वालों के लिए कमाल होने वाला है। मतलब अभी क्या है आपको पता है, जैसे पहले अपन दंगल सीरीज लेके आते थे, वो भी आप लोग को पहले मिल चुकी होगी। अ, अपन पेपर प्रिडिक्शन करते थे, वो यूट्यूब पर करेंगे ही नहीं इस बार। उसका बहुत बड़ा रीज़न है, मतलब आ, लास्ट के लास्ट के लास्ट पिछले तीनों अटेम्प्ट में जब हमने यूट्यूब पे करा तो जब पेपर मैच कर जाता है तब तो वाह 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 वाह, है ना। अगर कोई एक क्वेश्चन भी बाहर से आ गया, एक क्वेश्चन, मतलब अगर लॉ का आप कोई भी मेरा पेपर प्रेडिक्शन उठा के देख लीजिए, A to Z paper pattern तो सेम मैच हुआ है, एटी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन तक आए हैं। लेकिन क्या होता है कि भाई सौ प्रतिशत तो मैं नहीं मैच करा सकता, अस्सी परसेंट, मतलब आप ऐसे अकाउंट का पेपर सौ नंबर का है, हमने बोला ये टॉपिक आ रहा है, इसे आप कर लीजिए, अस्सी से नब्बे मार्क्स का क्वेश्चन पेपर मैच हो रहा है, बट एक क्वेश्चन हमारा बताया हुआ नहीं आया। जैसे हमने बोला कि एवरेज ड्यू डेट आएगा, अब पेपर में एवरेज ड्यू डेट का क्वेश्चन नहीं दिखा, तो जो पचासी नंबर हमारे बताया है ना, बच्चों को फर्क नहीं पड़ा। आपने तो कहा था एवरेज ड्यू डेट आएगा, वो पांच नंबर के लिए गला पकड़ने को तैयार है। वो ये अप्रिशिएट कभी करता ही नहीं है कि सर ने पचासी मार्क्स जो बोला था वो तो आ ही गया है, पांच नंबर नहीं आए, लेकिन वो पांच नंबर के लिए आपने जो बोला था, तो भाई साहब इतना लोड कौन लेगा, है ना। बहुत सिंपल है, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ सेक्रीफाइस करके पढ़ा रहा हूँ, उस पर भी अगर ये ऐसे कमेंट आते हैं, हम लाइक कि <laughs> क्या ही बोले तुमको। चलो सिक्स मंथ टाइम पीरियड की कर लेंगे बात, आप पढ़ते चले, मजे करते चले, क्योंकि हमारी जो लाइबिलिटीज़ हैं, है ना, वो उन बच्चों के लिए हैं जो बच्चा खुद के लिए भी रेडी है। सबसे पहला line, require to give public notice, ध्यान दीजिए, require to give public notice, ध्यान से समझिएगा। अब सवाल आता है किसको देगा, टू दी रजिस्ट्रार, कि चाचा पार्टनर बनना चाह रहे थे, बनने दोगे क्या, समझ रहे हो। Require to give public notice to the registrar, public notice registrar को देना पड़ेगा। इधर चलते हैं, इधर क्या सीन है, फेल टू गिव, अगर फेल हो गया, लिखो जी, fail to give public notice, किसको? टू दी रजिस्ट्रार। देख रहे हो तुम? हाँ देखते जरूर चलो, है ना। पहली कंडीशन में क्या है, रिलेट करा देते जरा, ये देगा, देगा नोटिस देगा। दूसरी कंडीशन क्या है, नोटिस देने में फेल हो गया, तो बड़ी क्लियर बात है, अगर ये फेल हो गया he become automatically partner, real partner after 6 month. तो पहले तो इसी को सेटिस्फाई करते हैं। आ जाइए समझते हैं यहाँ पर, अगर वो नोटिस देने में फेल हो गया तो होगा क्या, है ना, ही बिकम अ पार्टनर। अब माइनर नहीं, क्योंकि माइनर तो बेनिफिट ही आ रहा था, ही बिकम अ पार्टनर, लेकिन कब, कंडीशन है after six, after expiry of 6 month. और ये कैसे होगा, सवाल है ना, ये कैसे होगा, लिखिए ऑटोमेटिकली। इसके लिए ना कुछ ऐसे मंत्र वंत्र नहीं मारना पड़ेगा, 6 महीने बीते, नोटिस देने में हुआ फेल, तो ऑटोमेटिक वो पार्टनर बन जाएगा। बट इधर चलते हैं, आइए जनाब। अब यहाँ पे क्या, वो पब्लिक नोटिस दे रहा है, है ना, तो अगर वो पब्लिक नोटिस दे रहा है तो उसके पास ऑप्शन अवेलेबल है किस बात के, किस बात के, टू बिकम अ पार्टनर, कि वो पार्टनर बनना चाहता है, समझ रहे हो ना तुम। और या भाई वो नोटिस दे रहा है कि साहब पार्टनर बनना चाह रहे थे, अगर आप बनाए थे, या फिर नॉट टू, नहीं बनना चाहता, not to become a partner in a firm, कि वो पार्टनर नहीं बनना चाहता। इसका मतलब साफ है, रिलेट करिए जनाब, बहुत प्यार से रिलेट करिए, कुछ कंफ्यूजन लेना ही नहीं भाई, मोहब्बत से पढ़ेंगे और सिलेबस भी खत्म, CA Foundation भी खत्म। यहाँ पर जैसे ही नोटिस देने में फेल हुआ और 6 महीने का टाइम बीता, वो ऑटोमेटिक पार्टनर बन गया। बट यहाँ पर क्योंकि नोटिस दे रहा है, मतलब उसके पास option, options available to the minor, उसके पास ऑप्शन अवेलेबल बच्चे, यहाँ पर ऑटोमेटिक नहीं होगा, यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है कि उससे ये लेना है कि ये लेना है, पार्टनर बनना है नहीं बनना है। तो ये बात हो गई माइनर के पोजीशनिंग की। लाइव चैट ऑन करा जा रहा है, जल्दी से बता दें। और इन दोनों कंडीशन में एक चीज हमको ध्यान रखनी, क्या क्या याद रखना है, लिखें which ever is लेटर, इन दोनों में जो बाद में हो वही मान लिया जाएगा। कृपया इस बात को याद रखेंगे। एग्जामिनेशन हॉल में प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ये लाइक कि अब हम कर लेंगे, समझते हैं। विच एवर लेटर, अगर वो नोटिस देने में फेल हो गया, अगर नोटिस देने में फेल हो गया तो छह महीने तक का वेट करना है। छह महीने के बाद भी नोटिस नहीं दिया, अपने आप वो पार्टनर बन जाएगा, जो भी राइट्स लाइबिलिटीज हैं सब उसको झेलनी पड़ेगी। बट यहाँ पर क्या है, अगेन सिचुएशन सेम है, उसने नोटिस दे दी, नोटिस दे चुका है वो, तो अब हमको देखना है उसने नोटिस देने में क्या चूज करा है। अगर वो पार्टनर बन रहा है तो लाइबिलिटीज इनिशियल डेट से स्टार्ट हो जाएंगी, अगर पार्टनर नहीं बन रहा तो उसके पार्टनर ना बनने की डेट से ही जो कुछ भी फर्म कर रही है उसके लिए वो माइनर पार्टनर लाइबल नहीं होगा। ओके रिपोर्ट है। हम्म आ यार सुन, मालूम है स्टूडेंट हमसे बहुत प्यार करते हैं, बट <laughs> प्यार बड़ा घातक है। <laughs> ओके रिपोर्ट है। बच्चे आसानी से नहीं बताएंगे, मजा क्या। टीचर का काम ये है कि बच्चे के लिए वो चीज़ों को इतना आसान कर दे कि मज़ा ही आ जाए बिल्कुल पढ़ने में, है ना। ओके रिपोर्ट है यहाँ तक सबको याद हो गया। हम्म, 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 हम्म। चलिए बहुत बढ़िया। लाइव चैट को वापस से ऑफ करा जाए और लाइबिलिटीज भी कवर कर लिया जाए। मैंने कल भी आपको ये बात बोली थी, आज मैं वापस से बात बोल रहा हूँ कि आपको ना सिर्फ एक काम करना है, क्या? ब्रेक डाउन द चैप्टर्स, ठीक है। अब जो बच्चे मेरे से कनेक्ट कर पा रहे हैं उनको इसका फील ही अलग लेवल पे, वो कभी प्रेशर नहीं फील करेंगे कि यार अभी तो इतना पढ़ना बाकी, दे लाइक कि कर लेंगे, कोई लोड ही नहीं है। और कहीं आपने ये सोच लिया अरे भाई इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ना है अभी पूरा बाकी है, टेंशन आ जाएगी। और हमने गोल क्या सेट करा कि दस मई तक हम इसको आराम से कर रहे होंगे। कैसे पॉसिबल है? शाम सात भी। <laughs> आइए नेक्स्ट हेडिंग लिखिए, लायबिलिटी, लायबिलिटी ऑफ माइनर की हम बात करेंगे ना, लायबिलिटी ऑफ हो लायबिलिटी ऑफ माइनर पार्टनर। पता नहीं आपको पढ़ने में मजा आती है नहीं अकेले में, मेरे साथ बड़ा बढ़िया होता है ये पार्टनर। वाह अरे वाह, देख रहे हो तुम, पार्टनर हमने लिखा है लायबिलिटी ऑफ पार्टनर, खतरनाक है। हम्म <laughs> आ जाओ, पार्टनर, पार्टनर, भाई साहब क्या कर रहे हैं हम। हाँ जी चलिए, लायबिलिटी ऑफ माइनर पार्टनर। अब बात करेंगे कि एक्चुअल में काम करेगा कैसे। मुझे सेंड का टाइम दीजिएगा जरा, कुछ तगड़ा निकालें, है ना। हम्म, हाँ जी, तो लाइव चैट ऑफ है कि नहीं?
अरे इलेक्ट का मतलब है उसके पास ये चूज करने का ऑप्शन है। इलेक्शन मतलब मतदाताओं के पास चूज करने का ऑप्शन होता है कि हम कैसे चूज करेंगे। आ जाइए, तो लायबिलिटी ऑफ माइनर पार्टनर क्या है, लायबिलिटी माइनर पार्टनर की समझा जाए। ओके चलो जी शुरू करते हैं, ये आखिरी टॉपिक है, लायबिलिटी सीखेंगे, काम खत्म कर देंगे। तो यहाँ पे ना दो चीजें, पहला जब उसने मेजॉरिटी नहीं ली है, जब वो पार्टनर नहीं बना है, दूसरा जब वो मेजर हो चुका है और पार्टनर बन चुका है। आइए हेडिंग बनाइए साथ में और मजे करते हैं ना। ये सेंटर पे नहीं लग रहा ना, चेक कर लेकर आ जाए तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो कोई लोड ही नहीं है। आ रहा है, आ रहा है, ओके ठीक है, शुरू करा जाए। Okay, liability of minor partner क्या है, माइनर पार्टनर की लायबिलिटीज। तो जैसा मैंने आपसे बोला भाई दो ही लेवल पे चलेगी, एक बिफोर अटेनिंग मेजोरिटी, एक आफ्टर अटेनिंग मेजोरिटी। आइए लिखिए, बिफोर अटेनिंग मेजॉरिटी जब वो मेजर नहीं है, और दूसरी कंडीशन क्या बनेगी, बच्चा कहता है हमको पता है, after attaining majority, after attaining majority जब वो मेजर हो जाएगा, वो छह महीने का वक्त जब वो बोलेगा भाई साहब पार्टनर बनेगा अपन, है ना, आफ्टर अटेनिंग मेजोरिटी, या फिर जब वो बोलने लायक ही नहीं है, बिफोर अटेनिंग मेजोरिटी। एक एक करके काउंटर करते हैं। हम्म, चलो तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं बड़े ही दिल से, और आपको समझना भी चाहिए, बिफोर जब वो मेजर हुआ ही नहीं है, कृपया ध्यान दें, बिफोर। दूसरा आफ्टर, जब वो मेजर हो चुका है। अब यहाँ पर वो चूजा है, यहाँ पर वो एकदम ताबड़तोड़ शैतान कहता भाई साहब अब गेम खेलेंगे। तो अगर वो माइनर है, बिफोर अटेनिंग मेजोरिटी का केस बन रहा है, यहाँ पर एक बड़ा पॉपुलर केस है मोरी बीवी वर्सेस धर्मदास घोष, है ना। तो समझिएगा अगर वो माइनर है तो किसी भी चीज के लिए लाइबल नहीं। ये बहुत बेस्ट पार्ट है, मतलब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आपने क्वेश्चन में देखा, क्वेश्चन पेपर में एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, ये लाइक कि ठीक है माइनर है, अगर वो एंड तक माइनर बना हुआ है, क्वेश्चन खत्म हो गया, माइनर ही है तो लाइबल नहीं होगा। माइनर लाइबल नहीं होगा तो इंसॉल्वेंट भी नहीं होगा। क्या उसको प्रॉफिट मिलना चाहिए? डेफिनेटली मिलना चाहिए। अगर फर्म, मैं जो बता रहा हूँ वही भी लिखूंगा, अगर फर्म डिसॉल्व हो गई तो जो भी उसकी स्टेट्स होंगे उसका लीगल जो पर्सन होगा, लीगल एडवाइजर जो होगा वो ले जाएगा या फिर पेरेंट्स लेके जाएंगे। अब एक एक करके लिखते हैं। चलिए लाइबिलिटी कैसी है, <clears throat> ओके शुरुआत करेंगे, पॉइंटर से चलेंगे जनाब, मेरे साथ साथ लिखते रहें। एक बात समझिए, इसको कुछ प्रॉफिट मिल रहा होगा, है ना भाई, बेनिफिट के लिए आया था फर्म में। अब इसको जो प्रॉफिट मिल रहा है इसकी जो लाइबिलिटी उसी प्रॉफिट तक है। सबसे पहली कंडीशन ये लिखिए, liability is restricted up to the extent of his share. लिखो जी, liability is restricted Up to the extent of his share in profit. Profit में जितना उसका हिस्सा है, अंडरलाइन करो, extent of his share in profit, है ना, रिस्ट्रिक्टेड है, वहीं तक लाइबल होगा। पहली कंडीशन तो क्लियर हो गई कि कहां तक लाइबल है, उसका प्रॉफिट में जितना हिस्सा है, मान लो उसका हिस्सा है सेवन थाउजेंड रुपीज तक का, रुपए में बात कर रहा हूं, तो उसकी जो लाइबिलिटी वो सात हजार रुपए तक है। अगर उसका हिस्सा है तीन हजार रुपए तक का, तो उसकी जो लाइबिलिटी तीन हजार रुपए तक का है। आगे बढ़ते हैं। अब यहां से एक सवाल निकल के आता है कि भाई साहब माइनर है ना, लिखे जरा साथ में, माइनर हैज कोई पर्सनल लाइबिलिटी होती नहीं, लिखो minor has no personal liability, minor has has बड़े शब्दों में नो पर्सनल लाइबिलिटी, कोई पर्सनल लाइबिलिटी होती ही नहीं, मतलब होती नहीं। इसका मतलब क्या है, ये जो है ना यहां पे लिखिए ड्यूरिंग माइनॉरिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो मेजर हो गया ससुरा तब तो लाइबिलिटी लेनी पड़ेगी ना, तब ये थोड़ी रोएगा अभी तो हम माइनर थे, काहे हमसे पैसा ले रहे हैं, ये सीन चलेगा नहीं साहब। आगे बढ़ते हैं, थर्ड कंडीशन उठाइए, माइनर, अब भाई देखो क्योंकि लाइबिलिटी नहीं है, समझना इस बात को, माइनर पर्सनली लाइबल होता नहीं, तो यहीं से अगली लाइन निकल के चली आती है कि अगर ये पर्सनली लाइबल नहीं होता तो क्या ये इंसॉल्वेंट होगा? आंसर इज नो। लिखिए चलिए, माइनर कांट डिक्लेयर इंसॉल्वेंट, लिखो जी, minor can not declared insolvent. पढ़ाई से खूबसूरत दवाई नहीं, अगर टाइम से ली जाए तो, है ना। फोर्थ पॉइंट पर चलते हैं। अच्छा मान लो कि फर्म डिसॉल्व हो गई तो हो जाए, क्या ही फर्क पड़ता है, लाइबिलिटी है ही नहीं कोई। लिखो इफ फर्म डिसॉल्व्ड, भाई साहब अगर फर्म डिसॉल्व होगी तब क्या करेंगे, कोई लाइबिलिटी है नहीं, प्रॉफिट तक है, ले लो, ले जाओ, तुम खुश रहो, बट हाँ अगर कुछ इसका हिस्सा बन रहा है तो क्या करेंगे, जो भी लीगल असाइनी होगा वो लेके चलेगा। लिखो if firm dissolve minus property, if firm dissolve, minor के पास अगर कोई प्रॉपर्टी है, minors property, no no no, minors की जो प्रॉपर्टी है, माइनर्स प्रॉपर्टी, आगे लिखिएगा इन फर्म, है ना, माइनस प्रॉपर्टी इन फर्म, ये किसको जाएगी, तो एक शब्द में लिखेंगे ऑफिशियल असाइनी, ऑफिशियल असाइनी। अब आप मेरे से ये पूछ पाएंगे, यहां पर आपके मन में होगा सवाल, नहीं तो सवाल हम तो डाल ही रहे हैं ना, कि फर्म डिसॉल्व हो गई सर, सबसे पहली बात minor can not डिक्लेयर्ड इंसॉल्वेंट। और ये पॉइंट पर इफ फर्म डिसॉल्व, अगर फर्म डिसॉल्व हो गई, कल ही सिखा दिया था, तो माइनर्स की जो प्रॉपर्टी है ना ये ऑफिशियल असाइनी को मिलेगी। भाई माइनर को मिल नहीं सकती। तुम बोलोगे माइनर को क्यों नहीं मिल सकती सर? भाई साहब क्योंकि जिसको प्रॉपर्टी में शेयर दिया जाएगा, प्रॉपर्टी में, प्रॉफिट में नहीं, जिसको प्रॉपर्टी में शेयर दिया जाएगा तो विद हेल्प ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। अगेन जैसी बात कॉन्ट्रैक्ट है कि माइनर, हम तो माइनर है, अब माइनर है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, कॉन्ट्रैक्ट हो नहीं सकता तो प्रॉपर्टी में शेयर कैसे देंगे? तो क्या करना है, कोई ऑफिशियल असाइनी होगा उसको बुलाया जाएगा, माइनर को बैठाया जाएगा, दूध की बोतल पकड़ाई जाएगी, तुम अपना काम करो, अब चलो साइन कर लो, है ना। लाइव चैट ऑन करते हैं, जरा बता दें फटाफट से, क्या बिफोर अटेनिंग मेजॉरिटी क्लियर है सबको? बिफोर अटेनिंग मेजॉरिटी में कुछ नहीं है, प्रॉफिट में शेयर मिलेगा जितना, लायबिलिटी होगी उतनी। पहली लाइन तो ये है, रिस्ट्रिक्टेड है। दूसरा, माइनर कोई पर्सनल लायबिलिटी लेता ही नहीं है। तीसरा, क्योंकि पर्सनल लायबिलिटी नहीं लेता तो इंसॉल्वेंट अरे होगा ही नहीं। चौथा, अगर फर्म ही डिसॉल्व हो गई तो जो प्रॉफिट में शेयर मिल रहा है वो तो हमारा है, बट अगर जो प्रॉपर्टी में शेयर है तो वो हमें नहीं मिलेगा, वो कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू मूव करेगा, तो एक ऑफिशियल असाइनी होगा उसको मिलेगा। बहुत सुंदर, समझ रहे हो तुम, ऐसा है। अरे वाह क्या बात है। तो लखनऊ में कहाँ रहते हो आप? लखनऊ में रहते हैं जनाब, है ना। ये सवाल नहीं करो, पढ़ाई करो तुम, समझ रहे हो? आ जाओ। हम्म, ओके रिपोर्ट है। लाइव चैट को वापस ऑफ करा जाए और आगे बढ़ा जाए। मैं खुश रहता हूँ। ऑफिशियल असाइनी होगा कौन? अरे ऑब्वियस है, जो जिसको माइनर बोलेगा कि हमारे पापा हैं ये, हमारे चाचा हैं ये, है ना, ये हमारा लीगल एडवाइजर है, क्योंकि माइनर पार्टनर में आ रहा तो कुछ तो तगड़ा होगा ना यार। आगे बढ़े। अब अगला सवाल बहुत तगड़ा, आफ्टर अटेनिंग मेजॉरिटी। आपको भी पता है कि जब मेजॉरिटी की बात आएगी तो इस पर हम एक पेज ऊपर जाएंगे, है ना, वहां नहीं कर सकते ना यार। अच्छा ठहरो जरा, इधर देखें क्या था, आफ्टर अटेनिंग मेजॉरिटी, ओके, इसमें तो कॉपी कहाँ होता है, कहाँ जा रहे हो? अरे गलत बात है, नहीं लिया क्या? और भाई साहब ये क्या चीज़ है, खतरनाक है। मुझे एक बार कर लेने दो यार, होना चाहिए ना, मतलब खुद का लिखना तब तो कॉपी कर ही सकते हैं। लिया क्या? हाँ ले लिया, ले लिया, ले लिया। ओके अगले पेज पे जाएगा, लेने का फायदा ही क्या है। ठीक है जी। अरे कुछ ना वापस से लिखना पड़ेगा और क्या, लिख लेंगे। हम्म, हम्म, एक सेकंड का टाइम दे दीजिए बस, एक सेकंड का टाइम दीजिए। हम्म, हम्म, ओके चलिए लिखिए, हेडिंग आइए हमारे साथ में जरा तो। हम्म, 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 ओके, क्योंकि ये पॉइंट थोड़ा सा एलेबरेट करने की जरूरत है, लिखिए साथ में। After, after attaining मेजॉरिटी। तो जब वो मेजॉरिटी हो जाती है उसकी, तो आपको ही पता है they have two option, they have choice कि पार्टनर बनना है या नहीं बनना है। अभी तो सिखाया था ना, आ जाओ दिखाते हैं पहले। ये देखिए यहां पर हमने बात की, जब वो ऐसा कुछ कर रहा होगा तो वो मेजर हो चुका है, अब उसके पास चॉइस है, ऑप्शन अवेलेबल है to become a partner, not to become a partner. Okay, तो आ जाओ करते हैं फिर इसको कि ये चॉइस कैसे वर्कआउट करेगी। तो ऑब्वियस है क्योंकि हमारे पास दो ऑप्शन अवेलेबल हैं। अरे उड़ा दी रे, दो ऑप्शन अवेलेबल हैं तो हमें दो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। Okay, first condition, second condition. चलिए जनाब शुरू करते हैं। पहली condition, when he become a partner, अगर वो बनता है तो, है ना, बिकम अ पार्टनर, अगर वो बोलता है शाबाश पार्टनर बनेगा अपन, है ना, अगर वो बन जाता है तो क्या करना है भाई, बन जाए, कौन सा हमारे तुम्हारा पैसा लेके जा रहा है, ले जाओ तुम। कलर में मजा नहीं आई यहाँ पर, इसके साथ ये कलर चलता है भाई। व्हेन बिकम अ पार्टनर, अगर वो पार्टनर बनता है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, सारे लोड लेगा वो। आओ शुरू करते हैं। He become personally liable to third party. सबसे पहली कंडीशन क्या है, लिखो जी, जब वो बन जाएगा, है ना, after become a partner he become personally liable to third party. जो थर्ड पार्टी होगी अब उसको पर्सनली लाइबल होगा। हम्म, हम्म। ओके, सवाल आपके मन में होगा, पहले मैं वो क्लियर करूंगा, ठीक है। इसको उठा लेने दो मुझे जरा, तो मजा नहीं आ रही, ठहर जाओ। एक्चुअली मुझे बताता हूँ। He become personally liable to third party. अब ये यहाँ लिखना था मुझे, रीजन बताता हूँ। वो थर्ड पार्टी को लाइबल होगा तो आपके मन में सवाल होगा कब से लाइबल होगा, जब वो पार्टनर बना तब से? नहीं, जब वो पार्टनरशिप में बेनिफिट के लिए एडमिट हुआ था तब से, सदियों से चलेंगे। लिखो जरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। Third party for all act of the firm, firm जो कुछ भी कर रही है उसके लिए वो लाइबल होगा। सबसे खास बात यह है, हम्म, कब से लाइबल होगा, लिखो जरा, सिंस ही एडमिटेड। ये बहुत खास बात है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बनी तो आराम से ढूंढ लेना। Since not he admit, he was admitted ना था, since he was admitted, benefit के लिए आया था, लिख लें, admitted to the benefit of partnership, admitted to the benefit of partnership. I believe कि ये पहला पॉइंट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, बट आपको बहुत मजे में आया होगा। करते हैं। ही बिकम पर्सनली लाइबल, सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर उसने चूज कर लिया to become a partner in partnership firm तो पर्सनली लाइबल होगा किसको? थर्ड पार्टी को, ऑल एक्ट, फर्म के सभी कामों के लिए। सवाल है वो लाइबल कब से होगा? जब उसने इलेक्ट करा, जब उसने चूज करा टू बिकम अ पार्टनर, इसी डेट से, या फिर तो जवाब है when he was admitted to the benefit of partnership. मतलब साफ है, जिस डेट पे वो इस फर्म में एडमिट हुआ था, जिस डेट पर, पास की डेट पर जब वो माइनर था, तब से लेके जितने भी एक्ट हो रखे हैं सब के लिए वो प्रॉपर लाइबल होगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। Next point, when he become a partner in a partnership firm, उठाइए, his share in the property of and profit remains same to which he was entitled as a minor. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। His share in profit and property remains same. ये जो सेम वाला वर्ड आ रहा है, समझो, <laughs> लिखो, to which, to which he was entitled, he was entitled as minor. बहुत खास बात है, ऐसा नहीं हुआ कि तुम माइनर से अब मेजर हुए तो तुम्हारा हम प्रॉफिट शेयर बदल देंगे, है ना। His share in profit and property remains same, कोई बदलाव ना होने वाला भैया। तो ये है पहली बात, when he become a partner, जब वो पार्टनर बनेगा तो बहुत प्यार से बोला जा रहा है कि भाई अगर वो पार्टनर बन रहा है तो पर्सनली लाइबल अब वो होगा टू थर्ड पार्टी, क्योंकि इसके पहले when he not become a partner, जब वो माइनर था तो वो थर्ड पार्टी को लाइबल नहीं होता था, वो पर्सनली लाइबल नहीं होता था, इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं होता था। बट अब कैसा है, when he become a partner, जैसे ही पार्टनर बनेगा थर्ड पार्टी को लाइबल हो जाएगा for all the act of the firm, firm कुछ भी कर रही है उसके लिए वो लाइबल होगा। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये हो गया, समझ रहे हो ना तुम? हाँ अच्छा, उसके बाद क्या है, लाइबल तो हो ही रहा है, और लाइबिलिटी कब से लेगा? जब उसने चूज करा तब से नहीं, जब वो माइनर था, फर्म में एडमिट हुआ था बेनिफिट ऑफ Partnership के लिए, तब से लाइबिलिटी लेगा। तीसरी कंडीशन, सर क्या उसका शेयर वगैरह बदलेगा? नहीं, जो वो माइनर था, जब वो माइनर था, जब वो एडमिट हुआ था Partnership की बेनिफिट के लिए, उस मोमेंट पे जो उसका प्रॉफिट में प्रॉपर्टी में शेयर था रिमेन्स सेम। पहली बात तो ये। अब सवाल आता है when he not to become a partner, when he elect not to become a partner, तो became हो गया। अब इधर आ जाओ, not become a partner, wow, not become a partner. अगर वो पार्टनर नहीं बनता तो क्या है, मामला खत्म, पार्टनर नहीं बनता, फिनिश, एक नोटिस दे, मौज करे, खत्म है। हम्म।
तो सबसे पहली बात तो ये है, अगर वो ऐसा करता है मतलब साफ, सबसे पहली कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे, राइट्स ऑफ माइनर एप्लीकेबल, बस खत्म। अभी तो सिखाया है राइट्स क्या है, वो बुक इंस्पेक्ट कर लेगा, वो प्रॉफिट में शेयर ले लेगा, है ना, वो किसी पार्टनर पे केस कर देगा, राइट्स ऑफ माइनर एप्लीकेबल। अच्छा आगे बढ़ते, हम्म, कब तक, कब तक, कब तक एप्लीकेबल, ठहर जाओ, ठहर जाओ, एप्लीकेबल कब तक, जब तक, लिखो जरा, up to the date of giving public notice, जब तक उसने पब्लिक नोटिस नहीं दिया है तब तक माइनर के जो राइट्स होते हैं वो एप्लीकेबल होंगे, और जैसे ही वो पब्लिक नोटिस दे देगा तो जो बुक इंस्पेक्ट करने की बात आई थी वो सब खत्म हो जाएगी, प्रॉफिट में जो उसका शेयर था वो खत्म हो जाएगा, बेसिकली वो पार्टनर नहीं रहेगा बेनिफिट के लिए भी। पहले कंडीशन तो ये है। चलते हैं जनाब दूसरी कंडीशन तरफ। मजा नहीं आ रहा इस कलर से, है ना, क्योंकि वो सेपरेशन नहीं दिखा पा रहा। ठहर जाओ, अभी करते हैं ना सेपरेट। तो पहली कंडीशन इधर आ गई, दूसरी कंडीशन उठा लेते हैं, समझ रहे हो ना? हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। He shall not be liable after the date of notice. Hmm, hmm, hmm. He shall not be liable after the date of notice. Notice देने के बाद अब वो किसी तरह से भी लाइबल नहीं होगा। Not be liable after the notice. कुछ और भी है क्या? हाँ बिल्कुल है, वो भी लिख लेते हैं। समझ रहे हो? पहली कंडीशन क्या है? नॉट बिकम अ पार्टनर। जब वो पार्टनर नहीं बनना चाहता, मतलब साफ है वो पब्लिक नोटिस देगा, तो जब तक उसने पब्लिक नोटिस नहीं दिया होगा तब तक राइट्स ऑफ माइनर एप्लीकेबल हो जाएगा। ठीक बात है, पब्लिक नोटिस देने तक राइट्स ऑफ माइनर एप्लीकेबल होगा, और जैसे ही पब्लिक नोटिस दे देगा राइट्स वगैरह सब खत्म, क्योंकि अब वो पार्टनर है ही नहीं, बेनिफिट के लिए भी नहीं है। दूसरी कंडीशन में वो लायबल नहीं होगा, जब वो नोटिस दे देगा उसके बाद कोई लायबिलिटी उसकी नहीं है। तीसरे पॉइंट पर चलते हैं, entitled to sue for his share of profit. Obvious सी बात है, मतलब साफ है, ये जो पॉइंट यहां पर था ना बच्चे, राइट टू स्यू, उसके पास अभी अवेलेबल है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात, जैसे उसने बोला हम पार्टनर नहीं बनेंगे तो बाकी पार्टनर बोले तुमको पैसा नहीं देंगे, तुमको प्रॉफिट में शेयर नहीं देंगे, राइट्स अवेलेबल है। इंटाइटल्ड स्यू लिखो, entitled to sue for his share of profit to other partner, ये राइट्स उसके पास अवेलेबल रहेगा अपने प्रॉफिट के शेयर के लिए टिल डेट, जितना भी उसका प्रॉफिट शेयर है इसके लिए केस कर सकता है। ठीक है जी, सेकंड का टाइम दीजिए।